बॉलिवुट की सभी फिल्मे अधिकतर एक्षन फिल्मे होती है और उन फिल्मों में किये जाने वाले एक्षन आपको अत्याधिक पसंद आते हैं और इन एक्षन की बदौलत ही आप सूपर स्टार्स को पसंद करते हैं बॉलिवुट फिल्मों में दिखाय जाने वाले स्टंट सही नहीं होते हैं कहने का मतलब है कि फिल्मों में जो एक्शन सीन हीरो के द्वारा दिखाय जाते हैं असल में वो हीरो नहीं बलकि कोई और करता है बॉलिवुट फिल्मों में दिखाय जाने वाले एक्टर एक्टरस के कारणा में हर किसी के दिल में जगहा बना लेते हैं जिसके बाद लोग उनकी तारीफ करते नहीं ठकते हैं लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जादतर लीड एक्टर्स खतरनाक स्टंट को करने के लिए बॉडी डबल का इस्तमाल करते हैं परदे पर दिखने वाले खतरनाक सीन कोई और नहीं खुद स्टंट मैन और महीलाएं करती है जिनको बिलकुल एक्टर और एक्टर्स जैसा बना दिया जाता है आज हम आपको इनके बारे में बता रही हैं जी हाँ, ये बात शायद आप लोगों को पता ना हो दरसल आप फिल्में देखते हो और आपको लगता होगा कि ये हीरो क्या बहतरीन आक्शन करता है लेकिन आप गलत सोचते हो, वो हीरो नहीं बलकि कोई और एक्शन करता है तो चलिए जानते हैं इन महान लोगों के बारे में जो अपनी महानता को आज तक लोगों के सामने नहीं ला पाए लेकिन आज की हमारी इस वीडियो के जरिये हम आपको इन लोगों के बारे में बताने वाले हैं तो वीडियो के अंततक बने रहिए सनोबर परदी वाला दोस्तो इस लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं फीमेल स्टंट मैन की जिनका नाम है सनोबर जो अगर बॉलिवुड में नहीं होती तो शायद प्रियंका, दिपिका और कैटरीना जैसी अभिनेतरी आपको फिल्मों में बड़े-बड़े हत्यारों के साथ या फिर लंबे-लंबे छलांग भरती हुई नजर नहीं आती आपको जानकर हैरानी होगी कि सनोबर करीब 12 साल की उम्र से बॉलिवुड इंडस्टरी में सक्रिये है और वो फीमल आर्टिस्ट के तौर पर काम कर रही है हाला कि एक इंटर्व्यू के दौरान सनोबर ने बताया था कि उन्हें खत्रों से खेलना पसंद है इसलिए वो ऐसे खत्रे मोल लेती है हाला कि इनकी तारीफ भी काफी की जाती है जाविद ऐल बर्नी लोग सल्मान खान के एक्शन सीन को बहुत पसंद करते हैं उनकी ज्यादातर फिल्मों में विसफोटक एक्शन सीन होते हैं सल्मान खान की एक्था टाइगर में भी काफी एक्शन सीन थे फिल्म के जादतर स्टन्ट सीन सल्मान खान के आउट्फिट पहने जावेदल बर्नी ने किये थे रियास शेख इस व्यवसाई में लगभग 25 वर्षों से है उनके पिता भी स्टन्ट मैन रह चुके हैं रियास ने गोविंदा जैसे अभीनेताओं के लिए स्टन्ट करना शुरू किया था अब रितिक रोशन जैसे एक्टर के लिए बॉडी डबलिंग कर रहे हैं रियास को रितिक रोशन की बॉडी डबलिंग करते हुए एक इमारत की 32-वी मंजिल से कूदना पड़ा था अब आपको मिलाते हैं 31 साल की इस वुमन स्टंट आर्टिस्ट से दरसल इन्हें भी खतरों से खेलना काफी जादा पसंद है आपको बता दे कि गीता टंडन बॉलिवोड में एकलोती ऐसी स्टंट वुमन है जो बाइक कार जैसी चीजों को हवा में उडाती हुई या फिर आग से निकलती हुई दिखाई देती है ऐसे सीन जब बॉलिवोड एक्टर्स पर फिल्माई जाते हैं तो उनकी जगह इन्हें ये सीन्स दिये जाते हैं ताकि उन पर कोई खतरा ना आए आपको जानकर हैरानी होगी कि गीता ने लगभग हर मेगा बजट की फिल्म में काम किया है जिनमें उन्होंने काफी अच्छे तरीके से खुद को उभारा है और इसी बचा से आज स्टन्ट वुमिन के लिस्ट में इनका नाम काफी गर्व से लिया जाता है एक सीरियल की शुरुवात में एक किले में केबल का शूट किया गया था गीता को ससुराल छोड़ने के बाद से कभी किसी चीज़ का डर नहीं लगा उन्हें लगता है कि डर के आगे जीत है और वो तब से आगे ही बढ़ती जा रही है आसिफ महता साथ साल से अधिक समय से स्टंट मैन है और उन्होंने मनोज वाजपई और इमरान हाश्मी जैसे अभिनेताओं के लिए स्टंट किये हैं हाजी कसम इंडस्ट्री के बहतरीन स्टंट मैनों में से एक हाजी भाई ने 1991 में काम के दौरान अपनी जान गवा दी थी हवा के बीच में एक कार को उल्टा पलटना हाजी कसम के काम का हिस्सा था तेजाब, इनाम दस हजार और करिश्मा जैसी फिल्मों में उनके कार स्टंट एनिमेटेड पल्प फिक्षन से कम नहीं थे फिल्म हमला की शूटिंग के दौरान हाजी भाई को पानी में एक कार चलानी थी और उसमें से कूदना था दौर भागे से वो अंदर फस गए और बाहर नहीं आ सके हाजी की 40 साल की उमर में कैमरे पर मौत हो गई MS बल्राम रावन फिल्म में अभिशेक बच्चन के सभी खतरनाक स्टंट सीन MS बल्राम द्वारा किये गए थे चुंकि बल्राम और अभिशेक एक जैसे दिखते हैं इसलिए किसी को भी नहीं पता था कि उन्होंने ये सारे स्टंट सीन किये हैं रेश्मा पठान बॉलिवुड ही नहीं बलकि देश की पहली स्टंट वुमन रेश्मा पठान ने 14 वर्ष की उम्र से ही स्टंट करना शुरू कर दिया था रेश्मा पठान भारत की पहली स्टंट वुमन है उनकी पहली फिल्म बत और स्टंट आर्टिस्ट एक खिलाडी बावन पत्ती थी। उसमें उन्होंने लक्ष्मी छाया जी के डुप्लिकेट का रोल किया था। शोले गर्ड के नाम से प्रचलित और रेश्मा पर बन चुकी बायोपिक। शोले गर्ड ने उनकी जिन्दगी के बारे में तो लोगों को बयान किया है लेकिन बॉलिवूट की पहली महिला स्टंट वोमन बन कर आज भी सड़सट की उमर में वो स्टंट करने से नहीं कतरा थी। रेश्मा पठान द्वारा किये गए कुछ महत्वपून सीन जिसमें फिल्म एक खिलाडी बावन पत्ती में उन्हें अन्बैलंस होकर गिरने का शौट दिया था। इस्तमाल हुआ है। और राज महल चुनोती जैसी फिल्मों में उन्होंने नीतु सिंग का भी डबल रोल किया है। आस्मा शेख आज के दोर में भी स्टंट वोमन आस्मा शेख अपना काम बखूबी कर रही है। इस्तमाल ही में रिलीज हुई फिल्म छपाक हो या फिर कंगना रौनोत की एक्शन सीक्वेंस मनी करने का हो। बाजी राव मस्तानी में मस्तानी की तलवार बाजी और घुड सावारी हो या फिर फिलौरी में अनुष्का शर्मा के लिए भूतिया एक्शन अपनी लंबी हाइट और अच्छी कदकाठी होने की वजह से आज के दोर की सभी लीडिंग एक्टरस के लिए आस्मा शेख को तरह से परफेक्ट माना जाता है और जब भी एक्शन सीक्वेंस में एक्टरस के लिए बौडी डबल की जरूरत होती है तब आस्मा शेख का नाम सबसे पहले आता है इन एक्शन सीक्वेंस को करते समय आस्मा ने कई बार अपने हाथ पैर में फ्रेक्चर का भी दर्द लिय अभी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म छपाक के ट्रेलर में जो एसिट गिरने के बाद दिपिका का गिरने का सीन शूट हुआ है वो आस्मा ने ही किया है फिल्म मनी करनिका में घुर सवारी के काफी सीन आस्मा द्वारा किये गए हैं बाजी राव मस्तानी में दिपिका का जो तलवार बाजी का जो शॉट लिया गया है वो भी आस्मा ने ही किया है। अंत में जब घर जादा पेमेंट लेकर आते हैं तो सारा दर्द छू हो जाता है। हमारे साथ जरूर शेर कीजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए और हमारा इंतजार कीजिए। बाई बाई